हेलो दोस्तों, स्वागत है polytechnic studies पे। मैं हूं आर के सिंह एंड हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे Engineering Mechanics. चैप्टर चल रहा था Moment and Couple and हम लोगों ने Moment and Couple का जो थियोरेटिकल पार्ट है उसको ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज के क्लास में हम लोग करने वाले हैं कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को सॉल्व। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखा है then definitely देख लीजिएगा। प्रीवियस लेक्चर्स देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर किसी भी चैप्टर का थियोरेटिकल कंसेप्ट आपको समझ में नहीं आएगा तो फिर आप उसका न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो प्रीवियस लेक्चर्स देखने के लिए आपको जाना है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे, जहाँ पे आपको Engineering Mechanics का जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करते ही आप डायरेक्ट चले जाएंगे प्लेलिस्ट पे, वहाँ से आप प्रीवियस लेक्चर्स देख सकते हैं। तो दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं Moment and Couple का एप्लीकेशन पार्ट, बोले तो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आज सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले तो हम लोग पहला एप्लीकेशन देखते हैं, finding the position of resultant, finding the position of resultant force, ठीक है, यूजिंग मोमेंट। ठीक है, तो मोमेंट का कंसेप्ट यूज करके हम लोग कैसे रिजल्टेंट फोर्स का पोजीशन निकाल सकते हैं। ठीक है, ओके, तो ये जो कंसेप्ट है दोस्तों ये हम लोग यूज करते हैं पैरेलल फोर्स सिस्टम के लिए, पैरेलल फोर्स सिस्टम। ठीक है, अब पैरेलल फोर्स सिस्टम क्या होता है? एक ऐसा सिस्टम जिसमें बहुत सारे फोर्स होते हैं एंड सभी फोर्स जो है वो पैरेलल होंगे। ठीक है, एक ऐसा सिस्टम जिसमें जितने भी फोर्स अप्लाई होगा, ओके, एक्टिंग होगा, वो सभी के सभी क्या होगा, पैरेलल होगा। जैसे कि देख लीजिए ये हमारा एक ऐसा बीम है। ठीक है, बीम तो आपको पता होगा ना, बीम हम लोगों ने डिस्कस किए हैं। तो बीम में कैसा लगता है दोस्तों, यहाँ पे लगता है रिएक्शन जो कि अपवर्ड दिशा में होता है। यहाँ पे एक ऐसा पॉइंट लोड लग गया डब्ल्यू वन, ठीक है, यहाँ पे डब्ल्यू टू। तो देखिए यहाँ पे टोटल चार फोर्स लग रहा है, ये दोनों है support reaction V A A and V B, ये ऊपर की तरफ लग रहा है, ये भी ऊपर की तरफ लग रहा है, एंड ये दोनों जो लोड है पॉइंट लोड ये नीचे की तरफ लग रहा है। तो यहाँ पे देखिए इन सभी जो फोर्स यहाँ पे लग रहा है, ये सभी फोर्स का जो लाइन ऑफ एक्शन है वो आप एक दूसरे के साथ क्या है, पैरेलल है। तो ये पूरा फोर्स सिस्टम को हम लोग कहेंगे क्या, पैरेलल फोर्स सिस्टम। तो यहाँ पे ओके, ये जो चारों फोर्स लग रहा है तो इसका रिजल्टेंट फोर्स रहेगा। तो रिजल्टेंट फोर्स इस बीम के कौन से पार्ट में लगेगा, ठीक है, कौन से पार्ट में एक्ट करेगा, वो हम लोग कैसे निकालेंगे वो अभी हम लोग देखने वाले हैं। ठीक है, ओके, चलो तो सबसे पहले तो हम लोग क्या करते हैं, एक ऐसा पैरेलल फोर्स सिस्टम ले लेते हैं।
ठीक है ना, एक ऐसा पैरेलल फोर्स सिस्टम लेंगे। चलो मैं यहाँ पे एक फोर्स सिस्टम ले रहा हूँ, ये हो गया पॉइंट ए। चलो यहाँ पे, यहाँ पे मैं ले रहा हूँ फोर्स वन, ठीक है। डिस्टेंस क्या है ए से यहाँ तक डी, ये बी पॉइंट हो गया। यहाँ पे दूसरा दूसरा लेंगे फोर्स एफ टू, ठीक है। इस, इसके बीच में डिस्टेंस क्या है डी, तो ये पॉइंट हो गया सी, एंड सी पॉइंट के बाद ये एक पॉइंट हो गया जहाँ पे फोर्स लगा है एफ थ्री, ठीक है। इन दोनों के बीच में डिस्टेंस क्या है डी। ओके, मैं सिमिलर टाइप ऑफ डिस्टेंस ले रहा हूँ, लेकिन न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में ये डिस्टेंस आपको अलग-अलग दिया जा सकता है। ओके, ठीक है ना। इसके बाद चलो यहाँ पे भी हम लोग एक ऐसा डाउनवर्ड फोर्स लगे ले लेते हैं, that is F four, and इन दोनों के बीच में क्या डिस्टेंस है डी, एंड ये पॉइंट हो गया ई, ठीक है। तो इस केस में हम लोग इन चारों फोर्स का जो रिजल्टेंट फोर्स होगा वो इस लाइन पे कहाँ पे एक्ट करेगा, कैसे निकालेंगे, इसको समझते हैं। ओके, सबसे पहले तो हमें देखना है कि ये जो फोर्स लग रहा है, ठीक है, ये जो फोर्स यहाँ पे एक्ट कर रहा है, इस फोर्स का रिजल्टेंट वैल्यू क्या है, मैग्नीट्यूड ऑफ द रिजल्टेंट, ठीक है। देखो तो कैसे निकालेंगे, समेशन एफ वाई, ओके, क्योंकि ये वर्टिकली है, सारे फोर्स क्या है वर्टिकली है, तो समेशन एफ वाई निकालेंगे। ओके, एंड जो सारे फोर्स ऊपर की तरफ लग रहा है, ऊपर की तरफ, उसको हम लोग क्या लेंगे, उसको हम लोग लेंगे पॉजिटिव, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया था, माइनस नेगेटिव कौन सा लेंगे, नीचे वाले, जितने भी फोर्स नीचे की तरफ लगेगा उसको हम लोग नेगेटिव लेते हैं। एंड और एक बात, अगर यहाँ पे कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स रहता तो जो लेफ्ट से राइट की तरफ जाता है उसको हम लोग लेते हैं पॉजिटिव, एंड जो राइट से लेफ्ट की तरफ लगता है उसको हम लोग लेते हैं नेगेटिव, ठीक है ना। तो ये साइन कन्वेंशन आप याद रखिएगा जब भी हम लोग कैलकुलेट करेंगे। ओके, जब भी हम लोग मोमेंट एंड कपल में ऐसा कैलकुलेट करेंगे फोर्स को, तो ये साइन कन्वेंशन आपको याद रखना है। ये है जनरल साइन कन्वेंशन, ठीक है, हर जगह पे यूज़ किया जाता है। अगर आप डिफरेंट यूज़ करना चाहते हैं, खुद को डिफरेंट साबित करना चाहते हैं, तो इसके जगह पे आप माइनस ले सकते हैं, इसको पॉजिटिव ले सकते हैं, इसको आप माइनस ले सकते हैं, इसको पॉजिटिव ले सकते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत डिफिकल्ट रहेगा उससे, ठीक है, क्योंकि जो जनरल साइन कन्वेंशन है उसको अगर फॉलो करके चलते हैं तो आसानी से सारी चीज़ें जो है वो कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। चलो ये तो हो गया। अभी देखो यहाँ पे कितने फोर्स लग रहे हैं, F one, F two, F three, F four. तो डाउनवर्ड फोर्स क्या क्या है, ये वाला फोर्स, ये वाला फोर्स, ये अपवर्ड है, वो वाला फोर्स डाउनवर्ड है। तो डाउनवर्ड फोर्स हम लोग क्या लेंगे, माइनस लेंगे एफ वन, ठीक है, देन उसके बाद minus F two plus F three, क्योंकि एफ थ्री अपवर्ड है तो उसके आगे हम लोग प्लस लेंगे, ठीक है, एंड माइनस एफ फोर। ये हो जाएगा हमारा क्या, Resultant value of, uh, sorry magnitude of the resultant force, ठीक है। अब यहाँ से, अब यहाँ से हमें देखना है कि यहाँ से हमें देखना है इसका जो टोटल वैल्यू आएगा वो नेगेटिव में आता है या फिर पॉजिटिव में आता है। अगर, अगर इफ़ ये नेगेटिव होता है दैट्स मीन रिजल्टेंट फोर्स जो है वो डाउनवर्ड दिशा में लग रहा है, ठीक है। अगर ये चारों का सम निकालने के बाद हमारे पास जो वैल्यू मिलता है वो नेगेटिव में आता है तो उसका मतलब फोर्स जो है वो नीचे की तरफ लग रहा है, कहीं ना कहीं लगेगा, कहीं ना कहीं लग सकता है, लेकिन नीचे की तरफ लग रहा है। ओके, अगर वहीं पे जो वैल्यू है वो पॉजिटिव आता है तो फिर जो फोर्स, जो रिजल्टेंट फोर्स लग रहा है वो कहाँ कैसे लगेगा, अपवर्ड दिशा में लगेगा, ठीक है। एक तो डाउनवर्ड अगर नेगेटिव आता है, अपवर्ड अगर पॉजिटिव आता है तो, ठीक है, ये हम लोग सबसे पहले देख लेंगे। अब उसके बाद क्या करेंगे, एक किसी एक पॉइंट के रिस्पेक्ट में हम लोग सभी फोर्स का, सभी फोर्स का क्या निकालेंगे बोलो, सभी फोर्स का हम लोग निकालेंगे मोमेंट, ठीक है। सभी फोर्स का हम लोग निकालेंगे moment according to Varignon's theorem, ठीक है। वैरिग्नॉन्स थ्योरम को फॉलो करते हुए हम लोग इसका मोमेंट निकालेंगे। तो लेते हैं मोमेंट टेकिंग। अच्छा, सबसे पहले हम लोग मान लेते हैं let, uh, the distance, the distance of resultant force is, resultant force is, let the distance of resultant force is x from point A, ठीक है। ओके, तो हम लोग मान लेंगे कि जो रिजल्टेंट फोर्स है वो A से x डिस्टेंस पे एक्ट कर रहा है। अगर यहाँ पे रिजल्टेंट फोर्स जो है मान लेते हैं यहाँ पे एक्ट कर रहा है, ठीक है, इस पॉइंट पे एक्ट कर रहा है। अब अपवर्ड होगा या फिर डाउनवर्ड होगा वो तो हमें यहाँ से पता चलेगा ना। माइनस अगर है तो डाउनवर्ड, अपवर्ड है, अपवर्ड है तो फिर प्लस, ठीक है। लेकिन डिस्टेंस हम लोगों ने देख मान लिए हैं कि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है वो एक्स है। ओके, अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग वैरिग्नन्स थ्योरम के सारे यहाँ पे ए पॉइंट के अबाउट में सारे फोर्स का मोमेंट निकालेंगे। टेकिंग मोमेंट अबाउट ए, ठीक है। तो ए के रिस्पेक्ट में निकालते हैं, देखो क्या होगा, एफ वन इंटू डी, ये होगा माइनस, ठीक है। यहाँ पे लिखिए summation M A, F one into D, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है वो डी है एंड ये डाउनवर्ड फोर्स है, मतलब यहाँ से ये पॉइंट किस तरफ लग रहा है, नीचे की तरफ। ओके, दैट इज वाई ये क्लॉकवाइज मूवमेंट होगा, तो ये माइनस, ठीक है। फिर से ये वाला एफ टू, ये भी माइनस होगा, डिस्टेंस क्या होगा, D plus D two D, ठीक है। एंड इसके बाद एफ थ्री एफ थ्री अपवर्ड दिशा में लग रहा है, मतलब एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट बनाएगा, तो फिर mine plus F three into distance क्या होगा, थ्री डी। ओके, देन उसके बाद ये वाला फोर्स एफ फोर वो नीचे की तरफ लग रहा है, मतलब क्लॉकवाइज मोमेंट देगा, तो minus into four D is equal to क्या रहेगा दोस्तों, is equal to रहेगा हमारे पास आर इंटू एक्स। अभी आर का वैल्यू कैसा आएगा ये मुझे अभी पता नहीं, क्योंकि यहाँ पे अगर हम लोग न्यूमेरिकल लगाते हैं, कोई एक वैल्यू लगाएंगे तो हमारे पास इधर नेगेटिव वैल्यू आएगा या फिर पॉजिटिव वैल्यू आएगा। अगर नेगेटिव आता है तो या फिर नेगेटिव लगाएंगे, पॉजिटिव आता है तो पॉजिटिव लगाएंगे कोई। ओके, ठीक है दोस्तों, चलो ओके, ठीक है ना। इसके बाद हमें क्या निकालना है, हमें सिर्फ x का वैल्यू निकालना है। तो यहाँ से हम लोग x is equal to क्या निकाल सकते हैं, ओके, क्या निकाल सकते हैं दोस्तों, ये वाला जो है इसको हम लोग डायरेक्ट समेशन एम ए लिख सकते हैं, अपन में क्या होगा R. Okay, that is the formula. इसको हम लोग अभी एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है। ओके, इसी का, इसी कंसेप्ट का हम लोग क्या देखने वाले हैं, एक आपका डिफ़िकल्ट सा प्रॉब्लम देखने वाले हैं, जहाँ पे क्या होगा, जहाँ पे कुछ इस तरह से आ, एक सिस्टम में, ठीक है, एक सिस्टम में ऐसे आपका अपवर्ड लगेगा, डाउनवर्ड फोर्स भी लगेगा, ठीक है, एंड उसके साथ लेफ्ट राइट कुछ इस तरह से भी लगेगा फोर्स। ओके, मतलब upward downward left side right side से चारों तरफ से फोर्स लगेगा। तो उस केस में हम लोग कैसे निकालेंगे रिजल्टेंट का पोजीशन, ओके, ये हम लोग देखेंगे। लेकिन उससे पहले इस छोटे से कंसेप्ट से हम लोग एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं। ओके, चलो इसको मैं अभी पोज देता हूँ। अभी क्या करेंगे, एक छोटा सा न्यूमेरिकल प्रॉब्लम करेंगे, देन उसके बाद डिफिकल्ट प्रॉब्लम में चले जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये जो हम लोग आज न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स देखा होगा देन डेफिनेटली आपको समझ में आ रहा होगा कंसेप्ट। लेकिन अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखा है मोमेंट एंड कपल का, तो फिर थोड़ा सा दिक्कत होने वाला है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मैं कुछ चीज़ों को जो कि हम लोगों ने ऑलरेडी सीखे हैं डायरेक्टली मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है, उसको मैं एक्सप्लेन नहीं करने वाला क्योंकि हम लोगों ने उसको ऑलरेडी सीख रखा है। चलो एक छोटा सा प्रॉब्लम लेते हैं दोस्तों। छोटा सा प्रॉब्लम कैसा लेंगे, एक ऐसा सिस्टम लेते हैं फोर्स सिस्टम का। तो यहाँ पे आ, मेरे पास एक फोर्स है 150, अच्छा इसको किलो न्यूटन लेते हैं या फिर न्यूटन कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। इससे सिक्स मीटर दूर एक फोर्स लगा है, ये है आपका डाउनवर्ड दिशा में 200 किलो न्यूटन, ठीक है। उससे 8 मीटर दूर, उससे 8 मीटर दूर एक और फोर्स लगा है 40 किलो न्यूटन का, वो भी डाउनवर्ड है। एंड उसके बाद क्या लगा है, 10 मीटर दूर, 10 मीटर दूर एक अपवर्ड फोर्स लगा है एंड उसका वैल्यू है 30 किलो न्यूटन, ठीक है, ओके, कुछ इस तरह से लगा है। अब point A B C and D, ठीक है, कहा गया है इस वाले प्रॉब्लम के लिए रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड एंड उसका पोजीशन बताओ, ठीक है। Find the magnitude of resultant and the position, okay, find the magnitude and the position of this parallel force system, ठीक है। तो इस पैरेलल फोर्स सिस्टम में जो रिजल्टेंट होगा उसका वैल्यू निकालना है, मैग्नीट्यूड निकालना है एंड उसी के साथ पोजीशन निकालना है कि इस पूरे लाइन पे ए से डी तक कहाँ पे लगेगा रिजल्टेंट, ओके। तो मैंने अभी अभी आप लोगों को कंसेप्ट बताए हैं। सबसे पहले तो हम लोग रिजल्टेंट का वैल्यू निकालते हैं। आर इज इक्वल टू क्या होगा दोस्तों, जितने भी अपवर्ड फोर्स है उसको हम लोग पॉजिटिव लेंगे, 150, then minus two hundred, minus forty, plus three hundred, ठीक है। यहाँ से आप कैलकुलेट कीजिए क्या हो रहा है, देखो माइनस दो सौ चालीस एंड प्लस एक सौ अस्सी, माइनस दो सौ चालीस एंड प्लस एक सौ अस्सी, तो फिर क्या होगा 60, अ, किलो न्यूटन का यहाँ पे हमें वैल्यू मिलेगा एंड माइनस आएगा। तो हम लोग समझ गए हैं जो रिजल्टेंट फोर्स लगेगा वो कहाँ पे लगेगा दोस्तों, अ, वो किस दिशा में लगेगा, नीचे की तरफ लगेगा। चलो अभी एक हम लोग एज्यूम कर लेते हैं, just assuming that, uh, the resultant force is acting here, ठीक है। जस्ट हम लोगों ने मान लिए हैं कि जो रिजल्टेंट फोर्स है वो यहाँ पे लग रहा है 60 किलो न्यूटन का एंड ए से इस पॉइंट का जो डिस्टेंस है दैट इज ई, ये है आपका एक्स मीटर, ठीक है, ओके। सो यहाँ पे हम लोग बात यहाँ पे एक लिखेंगे कि the resultant force is downward, downward, ठीक है, the resultant force is downward and let it is acting at a distance x meter from point A, ठीक है। तो हम लोगों ने इसको, अ, एज्यूम कर लिए हैं, ठीक है। The resultant force is downward and let it is acting at a, at a distance x meter from point A. तो पॉइंट ए से x मीटर डिस्टेंस पे ये हमारा रिजल्टेंट लग रहा है, ठीक है। चलो अब निकालेंगे हम लोग moment, taking moment about A, ठीक है। Okay, taking moment about A, तो हमारे पास क्या रहेगा, हमारे पास एम ए क्या निकलेगा, बोलो एम ए क्या निकलेगा, 150 इंटू ज़ीरो, क्योंकि इसी पॉइंट पे ये एक्ट हो रहा है तो इसका डिस्टेंस ज़ीरो हो रहा है। अभी इसको लेते हैं डायरेक्ट, ये होगा clockwise that is, and distance क्या है 6 मीटर, ठीक है, is equal, sorry is equal to नहीं, अब ये 14 न्यूटन, 14 न्यूटन किस तरफ लग रहा है, डाउनवर्ड, मतलब एक क्लॉकवाइज मोमेंट बनाएगा, तो फिर ये होगा माइनस एंड डिस्टेंस क्या होगा सिक्स प्लस एट फोर्टीन, ठीक है, तो फोर्टी इंटू फोर्टीन एंड उसके बाद क्या लग रहा है, कौन सा फोर्स लग रहा है दोस्तों, ये वाला फोर्स लग रहा है, ठीक है, ये वाला फोर्स क्या है 30 किलोन्यूटन, तो ये अपवर्ड दिशा में लग रहा है, मतलब ये होगा anti clockwise moment. 30 into distance क्या है 10 18 26, ठीक है, 24। ओके, ये हमारा सम ऑफ अ मोमेंट निकल गया। ओके, चलो मोमेंट कैसे निकालते हैं, मोमेंट मोमेंट मोमेंट, बारह सौ, बारह सौ एंड फोर्टी इंटू फोर्टीन क्या रहेगा, तो क्या हो गया हमारे पास minus seven sixty minus seventeen sixty plus तीस इंटू ट्वेंटी फोर सात सौ बीस, ठीक है, तो क्या रहेगा सात सौ बीस minus seven sixty minus ten forty, ठीक है ना। ये हमारे पास क्या निकला दोस्तों, मोमेंट निकला, ठीक है। तो अभी हम लोग एक्स इज इक्वल टू कैसे निकालेंगे, हमें पता है फॉर्मूला एम ए अपन आर, तो एम ए का वैल्यू लगा दीजिए टेन फोर्टी एंड are का वैल्यू है सिक्सटी, तो फिर सिक्सटी सिर्फ वैल्यू लगाना है यहाँ पे और कुछ भी नहीं। ओके, तो दस चालीस बाई सिक्सटी करते हैं तो फिर हमारे पास निकलता है seventeen point three three metre. Okay, seventeen point three three metre from point A. The resultant force will act at a point, at a point 17.33 meter far from point A, ठीक है, तो पॉइंट ए से 17.33 मीटर दूर क्या लगेगा, हमारा रिजल्टेंट फोर्स लगेगा, ठीक है। बात समझ में आया? तो हम लोगों ने निकाल लिया है दोस्तों, एक्स का वैल्यू निकाल लिए हैं, आर का वैल्यू निकाल लिए हैं, तो हमारा जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है वो यहाँ से फिनिश हो रहा है, मतलब हम लोगों ने इसका सोल्यूशन निकाल लिए हैं, ठीक है। अब इसका डिफ़िकल्ट फॉर्म हम लोग चले जाते हैं, थोड़ा सा इस प्रॉब्लम के डिफ़िकल्ट फॉर्म में चले जाते हैं, ठीक है। ओके, चलो, तो डिफ़िकल्ट अभी मैं इसको ड्रॉ करने वाला हूँ, ठीक है। थोड़ा सा डिफिकल्ट रहने वाला है, थोड़ा सा लंबा जाने वाला है क्लास, क्योंकि हम लोग जो डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम अभी लेंगे वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है इस तरह के प्रॉब्लम, एंड पूरा कंसेप्ट आपको अच्छी तरह से समझना होगा, क्योंकि अगर इस तरह से इस तरह का प्रॉब्लम अगर आपको दिया जाता है तो आपको अगर कंसेप्ट नहीं पता होगा तो आप सॉल्व भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। चलो अब प्रॉब्लम तो वही होगा, कहा जाएगा कि रिजल्टेंट फोर्स का मैग्नीट्यूड निकालो एंड उसका पोजीशन निकालो। तो एक इस तरह का एक क्या है दोस्तों, एक फिगर है, ठीक है। ये है 1.2 metre and that is 1 metre. ये जो साइड है ये दोनों 1 मीटर है, ये दोनों साइड क्या है 1.2 मीटर है, ठीक है। एंड यहाँ पे एक फोर्स ऐसे लग रहा है दैट इज़ 150 न्यूटन का, 150 न्यूटन, ठीक है। एंड यहाँ पे एक फोर्स लग रहा है, वो भी किस तरह से, इस तरह का एंगल करके लग रहा है, ठीक है। अब डिफिकल्ट, डिफिकल्टी लेवल इसका देखो, ऐसे हॉरिजॉन्टल वर्टिकल नहीं है, यहाँ पे इंक्लाइंड फोर्स दे दिया गया है इस पॉइंट पे, ठीक है। एंड यहाँ पे कैसा फोर्स लग रहा है, यहाँ पे भी 45 डिग्री एंगल पे एक फोर्स लग रहा है दैट इज 500 न्यूटन, ठीक है, 500 न्यूटन, ओके। एंड इसका लेवल और देखो, यहाँ पे भी क्या दिया गया है, एक इंक्लाइंड फोर्स दिया गया है दैट इज 100 न्यूटन, 100 न्यूटन। एंड यहाँ पे एक ऐसे फोर्स दिया गया है दैट इज 200 न्यूटन, ठीक है। तो इसका हमें क्या निकालना है, ये पूरा सिस्टम का, ठीक है, ये पूरा सिस्टम का हमें रिजल्टेंट निकालना है, उसका पोजीशन निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, बिल्कुल यहाँ पे हम लोग पोजीशन निकालने के लिए मोमेंट का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, मोमेंट का जो कंसेप्ट है उसको यूज़ करेंगे। लेकिन रिजल्टेंट निकालने के लिए वो सिंपल वाला कंसेप्ट, ठीक है, वो बिल्कुल सिंपल वाला कंसेप्ट यहाँ पे देखेंगे हम लोग। चलो, तो अभी सबसे पहले हमें क्या करना है, ये सभी पॉइंट का नाम लेना है, A B C and D. तो हम लोगों ने इस चारों पॉइंट का नाम लिए हैं, ठीक है। इस पॉइंट पे ये फोर्स, ये फोर्स लग रहा है, इस पॉइंट पे ये फोर्स, इस पॉइंट पे ये फोर्स, इस पॉइंट पे ये फोर्स, ठीक है। तो इसका हम लोग अभी क्या लिखा है, क्या देखेंगे दोस्तों, फ्री बॉडी डायग्राम देखेंगे, ठीक है। Free body diagram, free body diagram draw करते हैं, बिल्कुल इसी चीज़ को फिर से ड्रॉ करेंगे। ऐसे हो गया 1.2 दैट इज 1.0 मीटर, ओके। एंड जो वर्टिकल फोर्स है उसको कुछ भी नहीं करेंगे, एंड जो हॉरिजॉन्टल फोर्स है उसको भी हम लोग कुछ भी नहीं करेंगे, ठीक है। अभी जितने भी फोर्स इंक्लाइंड दिया गया है उसका हम लोग क्या निकालने वाले हैं, उसको हम लोग रेजुलेट करने वाले हैं, उसका रिजोल्व पार्ट निकालने वाले हैं, ठीक है। ये जो फोर्स यहाँ पे लग रहा है इसको अगर हम लोग दो हिस्सों में बांटेंगे हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली, तो क्या होगा, ये जो फोर्स है ये इस तरफ एक्ट कर रहा है, मतलब एक फोर्स तो यहाँ पे नीचे की तरफ एक्ट करेगा, इसका एक कंपोनेंट आपका इस तरफ एक्ट करेगा, ठीक है। तो इसका वैल्यू क्या रहेगा, इसका वैल्यू क्या रहेगा, इसको हमें निकालना है, ओके, ठीक है ना, ओके। फिर से यहाँ पे ये जो फोर्स है ये इस तरफ लग रहा है, मतलब इसका एक कंपोनेंट इधर जाएगा, इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इधर जाएगा। इसका अगर देखेंगे इसका वर्टिकल कंपोनेंट ऊपर की तरफ जाएगा एंड हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इस तरफ जाएगा। तो ये सभी कंपोनेंट को हमें निकालना है। तो निकालने का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट निकालने का फॉर्मूला है एफ कॉस थीटा, ठीक है। एफ, एफ बोले तो जो फोर्स एंड कॉस थीटा बोले तो जो एंगल दिया गया है, ठीक है। And, uh, vertical component F sine theta, F मतलब फोर्स, थीटा मतलब जो एंगल दिया होगा, ठीक है। तो इसको हम लोग अभी यहाँ पे करने वाले हैं। चलो तो इसी पे यहाँ पे हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। देखो ये, ये वाला फोर्स क्या रहेगा, अ, 500 साइन डिग्री कितना है, 60 डिग्री, ठीक है। एंड इधर जो फोर्स लगेगा दैट इज 500 कॉस 60 डिग्री हो गया, इसका रेजोल्यूशन हो गया। इसका हम लोग ने दो कंपोनेंट निकाल लिए हैं, ठीक है। इसके बाद इसको निकालते हैं ऊपर की तरफ, ये लगेगा 500 साइन 45 डिग्री एंड इधर 500 कॉस 45 डिग्री, ठीक है। एंड इसका इधर लगेगा 100 साइन, अ, 30 डिग्री एंड इधर लगेगा 100 कॉस 30 डिग्री, ओके। तो सबका अभी रेजुलेट हो गया है, सबका रेजोल्यूशन हम लोगों ने कर लिए हैं। तो हमारे पास फ्री बॉडी डायग्राम बन गया है, ठीक है। अभी हम लोग क्या निकालेंगे, अभी हम लोग निकालेंगे इसका क्या बोलो तो इसका हम लोग निकालेंगे रिजल्टेंट वैल्यू। तो सबसे पहले तो हमें निकालना है क्या कि हॉरिजॉन्टली कितने फोर्स लग रहा है, ओके, हॉरिजॉन्टली कितने फोर्स लग रहा है उसका सम क्या है, एंड वर्टिकली कितने फोर्स लग रहा है उसका सम क्या है। तो सबसे पहले समेशन एफ एक्स, ठीक है। एंड साइन कन्वेंशन मैंने क्या बताया, राइट से सॉरी लेफ्ट से अगर राइट में जाता है तो फिर पॉजिटिव, लेफ्ट से, अ, सॉरी राइट से अगर लेफ्ट में आता है तो नेगेटिव। मतलब इधर से इधर अगर फोर्स है, इस दिशा में फोर्स लग रहा है तो उसको हम लोग लेंगे नेगेटिव, ठीक है। अगर इधर से इधर जा रहा है तो उसको लेंगे पॉजिटिव, ठीक है। वहीं पे अगर नीचे से ऊपर जा रहा है तो फिर पॉजिटिव, एंड ऊपर से अगर नीचे आ रहा है तो फिर नेगेटिव। यह है साइन कन्वेंशन फॉर कैलकुलेशन, ठीक है। इस तरह के प्रॉब्लम कैलकुलेशन करने के लिए हमें ये वाला बात याद रखना होगा, ओके। चलो इस वाले बात को याद रख के हम लोग आगे बढ़ते हैं।
कैसे देखो यहाँ पे एफ एक्स, एफ एक्स बोले तो हॉरिजॉन्टली कितने फोर्स लग रहा है, ये वाला फोर्स 200 किधर से किधर लग रहा है दोस्तों, ये लेफ्ट से राइट की तरफ लग रहा है, मतलब प्लस 200 एंड उसके बाद ये प्लस 100 कॉस 30 डिग्री। ओके, इधर दिखेगा आपको, सॉरी दोस्तों, ये यहाँ पे अगर करेंगे कैलकुलेट तो फिर थोड़ा सा दिक्कत रहेगा, नीचे करते हैं, ठीक है। समेशन एफ एक्स एंड यहाँ पे आप ऐसे लिख दीजिएगा तो फिर बेहतर रहेगा, क्योंकि इस दिशा में हम लोग पॉजिटिव ले रहे हैं, ठीक है। ओके, तो 200 प्लस 100 कॉस 30 डिग्री एंड उसके बाद ये वाला फोर्स किधर लग रहा है, इधर से इधर लग रहा है, तो ये होगा नेगेटिव 500 कॉस 45 डिग्री एंड ये वाला फोर्स, ये वाला फोर्स इधर से इधर लग रहा है, तो ये भी होगा माइनस 500 कॉस 60 डिग्री, ठीक है। यहाँ से कैलकुलेट कीजिए फटाफट से, हाँ सॉरी, 200 प्लस 100 कॉस 30, ओके, माइनस 500 कॉस 45 माइनस 500 कॉस 60। ओके, तो ये कुछ आया है हमारे पास minus three sixteen point nine five, minus three sixteen point nine five newton. Okay, वैसे ही हम लोग क्या निकालेंगे, समेशन एफ वाई बोले तो वर्टिकल जितने भी फोर्स लग रहा है उसका समेशन, एंड यहाँ पे हम लोग कौन सा पॉजिटिव लेंगे, अपवर्ड दिशा में। चलो यहाँ पे अपवर्ड पे क्या लग रहा है, 100 साइन 30 डिग्री, मतलब ये वाला फोर्स, ठीक है। उसके बाद वो वाला फोर्स लेंगे 500 और साइन 45 एंड देन माइनस ये वाला फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है, दैट्स मीन माइनस साइन 60 एंड माइनस ये 150, ठीक है। तो चलो इसको कैलकुलेट करते हैं फटाफट से। 100 साइन 30 प्लस 500 साइन 45 माइनस 150 माइनस 150 साइन 60 डिग्री, तो ये आ रहा है हमारे पास क्या दोस्तों, ये आएगा हमारे पास 179, ओके 179 के आसपास आएगा। 45 माइनस 500, 650, 179.45 माइनस 1, 179.45 न्यूटन, ठीक है। तो हमारे पास क्या मिल गया है दोस्तों, ऑल वर्टिकल फोर्स का जो समेशन है, ओके, एंड ऑल हॉरिजॉन्टल फोर्स का अल्जेब्रिक सम हमें मिल गया है। तो यहाँ से हम लोग बता सकते हैं कि अगर हम लोग किसी एक पॉइंट को ओरिजिन मान लेते हैं तो एक फोर्स तो आपका इधर जाएगा एफ एक्स, क्योंकि माइनस आया है, एक नीचे जाएगा एफ वाई, ठीक है, कुछ इस तरह से आएगा। ओके, बात समझ में आया। अगर हमारा हॉरिजॉन्टल फोर्स माइनस आया है तो उसका मतलब जो फोर्स है वो इस तरफ लग रहा है एंड जो वर्टिकल फोर्स है वो माइनस आया तो नीचे की तरफ लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे let the point as the point A as origin, ठीक है। ए पॉइंट को हम लोग क्या मान रहे हैं दोस्तों, ओरिजिन मान रहे हैं, इस पॉइंट को ओरिजिन मानेंगे, ठीक है। एंड, uh, सिंस, अच्छा, since vertical F Y and vertic, uh, sorry, summation F Y and summation F X both are negative, so resultant force lie in third quadrant, ठीक है, थर्ड क्वाड्रेंट। तो थर्ड क्वाड्रेंट जैसे कि हम लोग पता है हमें ग्राफ, इधर अगर जाते हैं एक्स का वैल्यू, अ, पॉजिटिव, इधर वाई का वैल्यू पॉजिटिव, इधर एक्स का नेगेटिव, इधर वाई का नेगेटिव, तो दोनों ही हमारे पास नेगेटिव है, मतलब इधर इधर, तो यहाँ पे लाई करेगा, कहीं ना कहीं हमारा रिजल्टेंट यहाँ पे लाई करेगा। That is third quadrant, first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant. तो हम लोगों ने इस बात को लिख लिए हैं यहाँ पे, क्योंकि हम लोग समझ गए हैं जो रिजल्टेंट फोर्स है वो कहाँ पे लाई कर रहा है, वो थर्ड क्वाड्रेंट पे लाई कर रहा है। ओके, तो रिजल्टेंट का वैल्यू क्या रहेगा उसके लिए, समेशन एफ वाई का square plus summation F X का स्क्वायर, ठीक है। तो summation F Y, F Y क्या है, one seventy nine point point four five, उसका स्क्वायर करो, plus minus three one sixteen point nine five उसका स्क्वायर कर दो। तो हमारे पास क्या आएगा अभी, रिजल्टेंट का वैल्यू क्या आएगा दोस्तों, Three sixty four point two three, three sixty four point two three, okay newton, ये हमारा रिजल्टेंट का वैल्यू आ गया है, ठीक है। ओके, रिजल्टेंट का वैल्यू तो हमें मिल गया है अगर हम लोग ए पॉइंट को ओरिजिन मानते हैं तो, ठीक है। वहीं पे हम लोग अभी क्या निकालेंगे, थीटा। तो थीटा निकालने का फॉर्मूला है tan theta is equal to summation F Y upon summation F X. तो यहाँ से निकालते हैं समेशन एफ वाई क्या है, one seventy nine point four five, नीचे होगा three one six point nine five, ठीक है। यहाँ से क्या निकलेगा, one seventy nine by one seventy nine point four five by three one six point nine five, ये होगा zero point five six six, zero point five six six, okay. तो ये होगा टेन थीटा का वैल्यू। तो theta is equal to tan inverse zero point five six six, okay. इसको निकालो कैलकुलेटर के साथ, इसको निकालो, टेन इनवर्स zero point five six six, तो ये होगा two nine point five zero, okay. तो थीटा हमारे पास क्या निकला, two nine point five zero degree, okay. Theta हमारे पास क्या निकला, two nine point five zero degree, okay. Theta किसके रिस्पेक्ट में निकला, with, with respect to horizontal axis, ठीक है, ओके। तो जो थीटा निकला दोस्तों वो कितना निकला, twenty nine point five zero degree with respect to horizontal axis, ठीक है ना। चलो इतना तो हो गया दोस्तों। अब हम लोग ये जान गए हैं जो रिजल्टेंट है उसका वैल्यू क्या है, उसका डायरेक्शन क्या है, ठीक है, उसका वैल्यू क्या है, उसका डायरेक्शन क्या है। अभी हम लोग करेंगे क्या, अभी हम लोग करेंगे हमारा पोजीशन निकालेंगे, इसका वेरिग्नन्स थ्योरम यहाँ पे अप्लाई करेंगे, ओके। चलो इस वाले पार्ट को अगर आपने लिख लिया है तो फिर आगे बढ़ते हैं। आगे क्या करेंगे हम लोग, आगे आगे हम लोग देखेंगे इसका पोजीशन, ठीक है ना। एक पार्ट हम लोगों ने कर लिए हैं इसका, दूसरा पार्ट करते हैं अभी, ठीक है। तो इस वाले पार्ट को मैं अभी इरेज कर देता हूँ, ठीक है, इस वाले पार्ट को सिर्फ रखूँगा, ओके, क्योंकि यहाँ पे कुछ न्यूमेरिकल हम लोग यहाँ से कुछ लिख सकते हैं यहाँ पे इस स्पेस पे।
चलो अब यहाँ पे मैं मान लेता हूँ let the perpendicular distance of resultant is x from point कहाँ से, ए से, ठीक है। मान लेते हैं ए से जो हमारा रिजल्टेंट निकला है 364 पॉइंट समथिंग जो रिजल्टेंट फोर्स निकला है वो ए से उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, एक्स है, ठीक है। तो नाउ उसके बाद हम लोग लेंगे now taking moment about A. तो ए के अबाउट अगर हम लोग मोमेंट निकालते हैं तो समेशन एम ए क्या होगा, समेशन एम ए, ओके। ये पॉइंट हमारा ए है, ये बी, ये सी एंड ये डी। तो ए के ए पॉइंट के रिस्पेक्ट में निकालो सभी फोर्स का, आ, क्या निकालेंगे, सभी फोर्स का मोमेंट। देखो तो ए पॉइंट के थ्रू किसका किसका लाइन ऑफ एक्शन पास हो रहा है, कौन से कौन से फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन, एक तो 200 न्यूटन का ये आपका पास हो रहा है, ये वाला फोर्स भी यहाँ से पास हो रहा है, ये वाला फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन भी यहाँ से पास हो रहा है, ये वाला फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन भी यहाँ से पास हो रहा है, एंड 500 कॉस 45 इसका लाइन ऑफ एक्शन भी इस पॉइंट के थ्रू पास होगा। मतलब इन सभी फोर्स का जो मोमेंट होगा वो जीरो होगा, ठीक है ना। बात समझ में आया? बात समझ में आया क्या? देखो जितने सारे फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन इसी पॉइंट के थ्रू पास होगा एंड हम लोग इसी पॉइंट के थ्रू, इसी पॉइंट के अबाउट मोमेंट निकालेंगे, तो फिर इन दोनों के बीच में डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, जीरो, ठीक है। क्योंकि हम लोग मोमेंट निकालने के लिए क्या करते हैं, परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेते हैं, ये वाला डिस्टेंस। अगर ये वाला फोर्स यहाँ से पास हो रहा है तो इस फोर्स के साथ इस पॉइंट का परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या रहेगा, जीरो रहेगा। तो जितने भी फोर्स, जितने भी फोर्स का line of action A point से पास होगा उसका मोमेंट जीरो होगा। तो हमारे पास क्या क्या फोर्स बचा है अभी देखो, ये 500 साइन 45 डिग्री ये बचा है, ये वाला फोर्स बचा है एंड ये वाला फोर्स बचा है, बाकी सारे फोर्स इस पॉइंट के थ्रू पास हो रहा है, ठीक है। तो हम लोग डायरेक्ट कौन सा फोर्स लेंगे, 500 साइन 45 डिग्री, एंड ये इसके रिस्पेक्ट में क्या एंटी क्लॉकवाइज होगा क्योंकि ये ऊपर की तरफ ले जा रहा है तो ये पॉजिटिव, ठीक है। एंड वहीं पे इस वाले फोर्स को देखो, ये नीचे की तरफ आ रहा है तो इसका होगा, सॉरी फोर्स, ये तो हो गया फोर्स इंटू डिस्टेंस क्या है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है 1.2 मीटर, ठीक है। एंड उसके बाद ये वाला फोर्स लीजिए, ये वाला फोर्स क्या करेगा, इसके नीचे घुमाएगा, ठीक है, मतलब ये होगा माइनस फाइव हंड्रेड साइन सिक्सटी डिग्री। यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस क्या है देखो, इसका लाइन ऑफ एक्शन ये हो गया एंड ये है परपेंडिकुलर डिस्टेंस 1.2 इंटू 1.2, ओके। एंड ये वाला फोर्स देखिए, ये वाला फोर्स, ये वाला फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन यहाँ से जा रहा है, मतलब यहाँ से जाएगा, तो उसका डिस्टेंस क्या है 1।
ठीक है। तो माइनस क्या है 500 कॉस 60 इंटू 1, ठीक है, 1। तो मोमेंट निकालते हैं, समेशन ऑफ मोमेंट क्या होगा, 500 sine 45 into 1.2, okay, minus 500 sine 60 into 1.2 minus 500 cos 60 into 1, होगा माइनस तीन सौ पैंतालीस, ठीक है। तो कहीं पे गलती हुआ है दोस्तों, अच्छा एक एक करके निकालते हैं, ठीक है। 500 into sine forty five into one point two करते हैं तो हमारे पास निकलेगा four two four point two six minus, इसको अगर निकालते हैं 500 into sine sixty degree into one point two करते हैं तो हमारे पास निकलेगा पाँच सौ उन्नीस पॉइंट सिक्स टू माइनस, इसको निकालते हैं अभी 500 into cos sixty into one, तो ये होगा 250, ये होगा कितना 250, ठीक है, ओके, ये होगा हमारे पास 250। तो अब क्या आ रहा है, चार सौ चौबीस point two six minus five one nine point six two minus two five zero, तो ये आ रहा है माइनस तीन सौ पैंतालीस पॉइंट थ्री सिक्स न्यूटन मीटर, ठीक है। ये हमारे पास इतना आ रहा है किसका, समेशन एम ए का वैल्यू, ओके। एंड इसका मतलब क्या है, ये है आपका क्लॉकवाइज, ओके, क्लॉकवाइज। तो x का वैल्यू क्या होगा, x का वैल्यू हम लोग जानते हैं समेशन एम ए अपन आर, तो यहाँ पे लगा दीजिए, हम्म, यहाँ पे क्या लगाएंगे, एम ए का वैल्यू हम लोग जानते हैं तीन सौ पैंतालीस point three six newton metre and R का वैल्यू हम लोगों ने क्या निकाले हैं दोस्तों, आर का वैल्यू हम लोगों ने निकाले हैं 364। अच्छा, आर का वैल्यू हम लोगों ने थ्री सिक्सटी फोर समथिंग निकला था, तो थ्री सिक्सटी फोर ही लेते हैं। तो यहाँ से क्या होगा, तीन सौ पैंतालीस point six two by three sixty, three sixty four, that is zero point nine four nine five, ठीक है, zero point nine four nine five metre. कहाँ से, ए पॉइंट से। एंड, uh, उसका दिशा क्या है, उसका दिशा हम लोग जानते हैं, उसका दिशा हमारे पास क्या है दोस्तों, कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। तो अभी ये तो हमारा क्या हो गया, परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो गया। एक्स बोले तो रिजल्टेंट का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कुछ इस तरह से रिजल्टेंट जाएगा। अभी देखो रिजल्टेंट कुछ इस तरह से जाएगा, ठीक है, इस तरह से जाएगा। ये वाला डिस्टेंस हम लोगों ने अभी निकाले हैं, ये वाला डिस्टेंस, ओके, that is हम लोगों ने निकाले हैं कितना, zero point nine four nine five metre, okay. तो हमें क्या निकालना है, हमें देखना है कि ये जो रिजल्टेंट है दोस्तों, इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस अगर ये होता है तो ये इस वाले लाइन को, वाई एक्सिस को कहाँ पे, कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है एंड एक्स वाले लाइन को कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है। मतलब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हमें निकालना है, यहाँ से यहाँ तक का एंड यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हमें निकालना है। Then Y dash, this is X dash, ठीक है। हम लोगों ने सिर्फ परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाले हैं। तो इसका सिंपल सा फॉर्मूला है, हमें क्या करना है, अगर हम लोग, हम्म, अ, resultant force will intersect the x-axis and y-axis at point at a distance at a distance at distances। तो हमें एक्स वन का वैल्यू निकालना है, एक्स डैश का एंड वाई डैश का। तो एक्स डैश का अगर जब हम लोग निकालेंगे तो समेशन एम ए अपन क्या लेंगे हम लोग, एफ समेशन एम ए अगर निकालते हैं तो हमारे पास एफ वाई ले, लेना होगा, F Y summation F Y, तो ये क्या होगा, उसके बाद वाई डैश निकालते हैं तो समेशन एम ए अपन समेशन एक्स लेना है। ये दोनों है फॉर्मूला, ठीक है, ये निकालने का। तो वैल्यू तो हम लोगों ने यहाँ पे इरेज कर दिए हैं, तो वैल्यू को मुझे देखना पड़ेगा, इसका वैल्यू क्या निकला था, वाई का वैल्यू क्या निकला था, एफ एक्स का वैल्यू शायद निकला था three, three one six point nine five, ठीक है। एंड एफ, एफ वाई का वैल्यू निकला था आ, शायद वन सेवेंटी नाइन पॉइंट कुछ ऐसा निकला था, ठीक है। तो समेशन एम ए का वैल्यू तो हमारे पास है तीन सौ पैंतालीस, three forty five point three six and F Y का वैल्यू हमारे पास क्या था दोस्तों, वन सेवेंटी नाइन पॉइंट ऐसे फोर फाइव समथिंग था, ठीक है। तो इसका हम लोग कैलकुलेट करेंगे, फिर से यहाँ पे निकाल निकालेंगे three six point and F X का वैल्यू क्या था three one six point nine five, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट करो फटाफट से, three four five point three six, ठीक है, three three four five point three six by one seventy nine point nine five, अगर अच्छा one seventy nine point four five metre, and ये होगा आपका three forty five point three six divided by three one six point nine five, ये होगा one point zero eight nine six metre, ठीक है। बात समझ में आया? तो रिजल्टेंट का पोजीशन हम लोगों ने निकाल लिए है। रिजल्टेंट जो है उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या रहेगा, ये वाला डिस्टेंस रहेगा, एंड यही रिजल्टेंट का लाइन ऑफ एक्शन यहाँ पे इस पॉइंट पे कितने डिस्टेंस से, ए से कितने डिस्टेंस पे करेगा एक्स एक्सिस में, इतने डिस्टेंस पे, ठीक है। एंड ये वाला डिस्टेंस कितना है one point zero eight nine six. बस हमारा जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गया है, ठीक है। यहाँ से हम लोगों ने क्या निकाले हैं दोस्तों, इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में हम लोगों ने निकाले हैं रिजल्टेंट का वैल्यू, ठीक है, रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड, उसका एंगल क्या है, उसका एंगल हम लोगों ने जैसे निकाले थे, आ, उसका एंगल हम लोगों ने क्या निकाले थे, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल हम लोगों ने क्या निकाले थे, आ, ये वाला एंगल हम लोगों ने निकाले थे शायद ये वाला angle two nine point five zero, ठीक है, उनतीस पॉइंट फाइव जीरो डिग्री, ठीक है, ये हम लोगों ने निकाले थे एंगल। तो हमें डायरेक्शन मिल गया एंगल से। देन उसके बाद हम लोगों ने निकाले हैं कि ये जो रिजल्टेंट फोर्स है ये एक्स एक्सिस में कौन से पॉइंट पे क्या कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है, एंड वाई वाई एक्सिस को कौन से पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है। तो हम लोगों ने इसके बाद ए से इसका डिस्टेंस निकाले हैं, ए से इस पॉइंट का डिस्टेंस एंड ए से इस पॉइंट का डिस्टेंस। तो हमारा जो रिजल्टेंट का पोजीशन है वो परफेक्टली निकल गया है, ठीक है। तो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम बहुत लंबा था, अगर ये इस तरह के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पूछा जाता है तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको टेन मार्क्स दिया जाएगा, ठीक है, टेन मार्क्स का ये सवाल है, ठीक है ना। तो इस तरह के सवाल जनरली पूछे जाते हैं। ओके, चलो अब एक छोटा सा न्यूमेरिकल प्रॉब्लम और कर लेते हैं मोमेंट एंड कपल से। ओके, कपल से हम लोगों ने कोई भी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम नहीं किए हैं, ये तो ये तो सिर्फ मोमेंट का प्रॉब्लम था।
ठीक है, मोमेंट का हम लोगों ने एक सिंपल प्रॉब्लम देखा, एक डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम देखा, दोनों ही देखा। Difficult problem I think difficult ही लगा होगा आप लोगों को। ओके, तो कैलकुलेटर एंड पेन कॉपी लेके अगर आप करते हैं सॉल्व, वीडियो देखने के साथ साथ अगर खुद से सॉल्व भी करते हैं तो फिर आपको कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। ठीक है, ओके, चलो अभी नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। कहा गया है find the moment of couple which will provide equilibrium from given figure. ठीक है, find the moment of couple which will produce equilibrium. Find the moment of couple which will produce equilibrium. ठीक है, फाइंड द मोमेंट। अच्छा, ये यहाँ पे ऐसे ही लगेगा। तो यहाँ पे हमारे पास ऐसे दो कपल, ऐसे दो कपल का ऐसा सिस्टम है एंड जो जो लाइन का डिस्टेंस है ये एट सेंटीमीटर, ये भी एट सेंटीमीटर। ठीक है, ओके, तो ये हमारा फिगर हो गया एंड इस फिगर में कुछ इस तरह से कपल लगा है, ये फोर किलोमीटर का, तो यहाँ पे क्या लगेगा, ये वाला फोर किलोमीटर का होगा। ठीक है, ये दोनों हो गया कपल जिसके आपस में डिस्टेंस क्या है, एट सेंटीमीटर है। ठीक है, एंड दूसरा कपल कुछ इस तरह से लगा है, ये सिक्स किलोमीटर का एंड ये इस तरफ लगा है तो फिर ये इस तरफ लगेगा सिक्स किलोमीटर। ठीक है, ओके, तो हमें क्या निकालना है, find the moment of couple which will produce equilibrium. तो ये जो कपल सिस्टम है, दो दो सिस्टम है कपल, ठीक है, एक कपल ये हो गया सिक्स किलोमीटर का, एक तो आपका फोर किलोमीटर का, दो कपल है, दो कपल मिलके यहाँ पे क्या करेगा, अब मोमेंट प्रोड्यूस करेगा, सॉरी इक्विलिब्रियम कंडीशन प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, ओके, तो उसी मोमेंट को हमें निकालना है कि देखो ये जो फोर किलोमीटर वाला कपल है ये इसको इस तरफ घुमाने की कोशिश करेगा, इस तरफ घुमाने की कोशिश करेगा। ठीक है, एंड ये सिक्स किलोमीटर वाला जो कपल है ये इसको इस तरफ घुमाने की कोशिश करेगा। तो हम लोग देख सकते हैं दोनों का डिस्टेंस क्या है, यहाँ पे एट सेंटीमीटर, यहाँ पे एट सेंटीमीटर। तो जिस तरफ फोर्स ज़्यादा लगेगा वो उसी तरफ घूमेगा, मतलब ये पूरा सिस्टम किस तरफ घूमेगा दोस्तों, इस तरफ घूमेगा, क्योंकि इधर सिक्स किलोमीटर है, इधर फोर किलोमीटर है। ओके, तो इस तरफ घूमेगा। तो हमें निकालना है कि कौन सा ऐसा मोमेंट है जो इसको कंट्रोल पे रख सकता है, मतलब इक्विलिब्रियम कंडीशन पे रख सकता है, इसको घूमने नहीं देगा। ओके, हम लोग यहाँ से देख सकते हैं ये जो पूरा सिस्टम है ये इस तरफ घूमेगा, इस तरफ घूमेगा। देखो डेफिनेटली इस तरफ घूमेगा क्योंकि ये फोर किलोन्यूटन है, ये सिक्स किलोन्यूटन है, तो सिक्स किलोन्यूटन वाला जो कपल है वो ज़्यादा मोमेंट क्रिएट करेगा, ठीक है, उसका मोमेंट ज़्यादा होगा, इसका मोमेंट कम होगा, तो डेफिनेटली ये पूरा सिस्टम एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। ओके, तो कौन सा ऐसा मोमेंट है जो इसको इक्विलिब्रियम कंडीशन पे रखेगा, मतलब एक ऐसा मोमेंट हम लोग लगाएंगे रिजल्टेंट मोमेंट, ठीक है, जो कि इस पूरा सिस्टम को घूमने नहीं देगा। तो इसी मोमेंट का हमें क्या निकालना है, वैल्यू निकालना है, ठीक है। ओके, चलो अभी हम लोग दोनों ही कपल का एक एक करके मोमेंट निकालते हैं। Moment of the couple, moment of the couple of four kilonewton forces. तो क्या होगा, हम लोग जानते हैं कपल का मोमेंट कैसे निकालते हैं। कपल का किसी भी एक फोर्स का वैल्यू इनटू डिस्टेंस, तो ये होगा आपका फोर इंटू फोर इंटू इसका डिस्टेंस क्या है, एट सेंटीमीटर, तो एट सेंटीमीटर लगा दीजिए, एट सेंटीमीटर, तो ये होगा, ये कितना होगा दोस्तों, ये होगा आपका थर्टी टू किलो न्यूटन सेंटीमीटर, ठीक है। एंड ये किस तरफ घुमाएगा, देखो ये किस तरफ घुमाएगा दोस्तों, ये आपका किस तरफ घुमाएगा बोलो, ये एंटी सॉरी क्लॉकवाइज घुमाएगा। ये जो फोर किलोमीटर वाला फोर्स है ये ऐसे घुमाएगा, तो इसके आगे माइनस होगा ऐसे, ठीक है। एंड दूसरा कपल का मोमेंट निकालते हैं, moment of the couple of six kilonewton forces, ठीक है। तो ये होगा सिक्स इंटू एट बोल तो forty eight kilonewton centimetre. And ये किस तरफ घुमाएगा, ऐसे घुमाएगा क्लॉकवाइज, तो ये पॉजिटिव होगा। तो resultant moment, resultant moment for equilibrium 48 minus 32, ठीक है, 48 minus 32 summation of moment, summation of moment क्या है, 48 माइनस 32 बोले तो ये होगा माइनस प्लस सिक्सटीन किलो न्यूटन सेंटीमीटर, ठीक है। ओके, 48 माइनस 32 करने से ऐसा होगा, तो हमें ऐसा एक मोमेंट चाहिए। ये तो हमारा रिजल्टेंट मोमेंट हो गया, ठीक है, ये हमारा रिजल्टेंट मोमेंट हो गया। तो रिक्वायर्ड अच्छा इस वाले चीज़ को आप हटा दीजिए। Resultant moment of couple, of couple, ठीक है। तो ये दोनों कपल के लिए जो रिजल्टेंट मोमेंट निकला वो किस तरफ निकला, ऐसा निकला, मतलब पूरा सिस्टम हमारा क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। तो रिक्वायर्ड जो मोमेंट होगा वो कैसा लगेगा, एंटी क्लॉकवाइज, सॉरी क्लॉकवाइज लगेगा। अगर हमारा ये मोमेंट एंटी क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज है, तो इसको रोकने के लिए हमें कौन सा मोमेंट चाहिए, क्लॉकवाइज मोमेंट चाहिए। तो रिक्वायर्ड जो मोमेंट होगा वो क्या होगा, क्लॉकवाइज होगा एंड मैग्नीट्यूड इसका सेम होना चाहिए, ठीक है, तभी जाके पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम कंडीशन पे रहेगा। बात समझ में आया? रिक्वायर्ड मोमेंट क्या है, माइनस सिक्सटीन किलोन्यूटन सेंटीमीटर, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं जिसका रिक्वायर्ड मोमेंट का वैल्यू रहेगा सिक्सटीन किलोन्यूटन सेंटीमीटर एंड वो आपका क्या होगा, क्लॉकवाइज होगा। ओके, तो ऐसा आप लिख सकते हैं, ठीक है ना। ये हमारा ये हो गया कपल का एक प्रॉब्लम। तो दोस्तों आज के क्लास के लिए इतना ही। क्लास बहुत ही लंबा गया आज, लेकिन कोई बात नहीं, प्रैक्टिस कीजिए अपने आप में, ठीक है। कोई प्रॉब्लम होता है तो मेरे साथ आप व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं, ठीक है ना। व्हाट्सएप नंबर तो आप सभी को पता होगा, या फिर आप चैनल का जो डिस्क्रिप्शन है, चैनल का जो अबाउट सेक्शन है उसमें जाइएगा, वहाँ पे आपको व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ से आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, उस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे फ्रिक्शन, ठीक है। फ्रिक्शन के बाद ही हम लोग सेंटर ऑफ ग्रेविटी स्टार्ट करेंगे, ठीक है। फ्रिक्शन का लगभग पाँच से छः क्लासेस आएगा एंड uh, मैं कोशिश करूँगा Engineering Mechanics का जितने भी क्लासेस है वो रेगुलर रेगुलर मैं डालता रहूँ, क्योंकि सिलेबस थोड़ा सा लंबा है तो फिर हमें रेगुलर ही क्लास करना होगा, ठीक है ना। एंड क्लासेस में व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं, मतलब आप लोग ज़्यादा क्लास नहीं देखते हैं, ज़्यादा शेयर भी नहीं करते हैं, तो ऐसे कैसे चलेगा। मैं आपके लिए हार्डवर्क कर रहा हूँ इधर, तो आपको भी तो थोड़ा बहुत मेहनत करना है। क्लासेस को शेयर कीजिए या फिर ना कीजिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आप खुद क्लासेस देखिए एंड कुछ सीखिए, ठीक है, ये बहुत बड़ा मैटर है। ओके, ठीक है ना। तो क्लासेस को देखिए, रेगुलर क्लासेस से कुछ सीखिए। अगर कहीं प्रॉब्लम होता है तो आप मेरे साथ कांटेक्ट तो कर सकते हैं, ये वाला रास्ता मैंने आप लोगों के लिए बिल्कुल ओपन रखा है। ओके, तो ट्राई कीजिएगा खुद से कुछ इस तरह के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम एंड कंसेप्ट्स जितने भी है उसको अच्छी तरह से समझना होगा, तभी जाके आप न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। ओके, तो दोस्तों चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना एंड अपना स्टडी जो है बराबर करते रहना। ओके, चलो थैंक यू वेरी मच।